नमस्कार, जैसा कि आप जानते हैं 118 मोबाइल ऐप पर भारत सरकार ने बैन लगा दिया है, जो कि इसमें खुद Pubg Game भी शामिल है। अब इसे कोई यूज़ नहीं कर सकेगा। इसमें PUBG के अलावा भी 117 मोबाइल ऐप पर भी बैन लगा दिया गया है। जाने PUBG का पूरा नाम, प्लेयर अननोन्स बैटल ग्राउंड से इसका पूरा नाम। नमस्कार, मैं वानी शर्मा, आप देख रहे हैं Pragati Media. जब से इस फैसले का ऐलान हुआ है, सभी के जहन में ये सवाल आ रहा है कि PUBG क्यों बैन किया गया है? क्या इसमें चीनी कंपनी का निवेश था और इस कंपनी का मालिक कौन है? आइए सबसे पहले जानते हैं कि कैसे बना ये PUBG mobile app. PUBG game को दक्षिण कोरियाई वीडियो गेम कंपनी ब्लूहोल की सहायता से कंपनी PUBG Corporation द्वारा बनाया गया। इसे सबसे पहले 2017 में रिलीज किया गया, लेकिन यह गेम बहुत तेजी के साथ सफल हुआ। दुनिया भर के करोड़ों लोगों ने इसे खूब खेला। इस गेम की प्रसिद्धि ने कंपनी को मजबूर किया कि वो चीनी कंपनी टेनसेंट गेम के साथ मिलकर PUBG का मोबाइल वर्जन बनाए। बता दें कि टेनसेंट गेम चीनी कंपनी टेनसेंट होल्डिंग और ब्लूहोल की PUBG Corporation के तहत आती है। PUBG मोबाइल और iOS वर्जन 2018 में लॉन्च हुआ है। आइए जानते हैं भारत में कितने यूजर्स हैं और डाउनलोड कितने कितने लोगों ने इसे किया हुआ है। PUBG मोबाइल ऐप की भारत में ज़बरदस्त लोकप्रियता है। युवाओं में इस गेम को लेकर काफ़ी उत्साह है और ज़बरदस्त धुन सवार रहती है इस गेम को लेकर। भारत में PUBG मोबाइल गेमिंग ऐप के करीब 5 करोड़ डाउनलोड और करीब 3 करोड़ यूजर्स हैं। अक्सर लोगों के मन में आता है कि PUBG ऐप चीनी कंपनी का है। PUBG मोबाइल ऐप को चीनी कंपनी टेनसेंट ने कोड किया है, ये बात हम जानते हैं, लेकिन इसकी majority share holding company South Korean company Bluehole है। ब्लूहोल कंपनी ने ही PUBG game को डेस्कटॉप वर्जन क्रिएट किया था। हालांकि टेनसेंट की PUBG मोबाइल में भी लगभग 11.5 प्रतिशत की हिस्सेदारी है। तो साफ है कि PUBG मोबाइल ऐप को सिर्फ चीनी कंपनी ने तो नहीं बनाया है, ना ही चीनी कंपनी इसकी पूरी तरह से मालिकाना हक रखती है, ना ही वह चीनी कंपनी इसकी मालिक है। चीनी कंपनी टेनसेंट की हिस्से में इसमें हिस्सेदारी जरूर है। चीन में बैन है PUBG मोबाइल ऐप खुद। दुनिया भर में इतनी लोकप्रियता होने के बावजूद भी ये गेम ऐप खुद चीन में ही बैन किया गया है। इसकी ओनिंग कंपनी टेनसेंट को चीनी सरकार से इस गेम के हिंसक प्रवृत्ति के होने की वजह से अप्रूवल नहीं मिला है। जी हाँ, चीन में Pubg Game नहीं यूज़ होता, ना ही इसका प्रयोग किया जाता है। धन्यवाद। खबरों में बने रहने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।